नमस्ते, Picture recaps में आपका स्वागत है। आज मैं मिशन टू नामक एक अमेरिकी विज्ञान कथा साहसिक फिल्म बताऊंगा। बिगाड़ने वाले आगे सावधान रहें और ध्यान रखें। मानवता मंगल ग्रह पर पहला अंतरिक्ष अभियान भेजती है जो रहस्यमय तरीके से नष्ट हो जाता है। बचाव दल लाल ग्रह तक पहुंचने के लिए संघर्ष करते हैं और एक आश्चर्यजनक खोज करते हैं जो पृथ्वी पर मनुष्यों और जीवन की उत्पत्ति के रहस्य को उजागर करती है। मुझे नहीं पता कि हमने क्या किया। अंतरिक्ष यात्री ल्यूक ग्राहम के मंगल ग्रह पर जाने के सम्मान में उनके घर पर एक पार्टी आयोजित की गई। उसके दोस्तों और सहकर्मियों के परिवार अन्य हो जाते हैं और आदमी पीछे रह गए लोगों को अलविदा कहता है, जिसमें उसका दोस्त जिम मैककोनेल भी शामिल है, जो लंबे समय से इस उड़ान की तैयारी कर रहा था, लेकिन अपनी पत्नी की बीमारी के कारण उसे परियोजना छोड़नी पड़ी। दोस्त ल्यूक की सुरक्षित उड़ान की कामना करते हैं और मृत महिला को याद करते हैं। उन्हें खुशी होगी कि मिशन 2020 में होगा। लाल ग्रह पर पहला मानवयुक्त अभियान आएगा। जल्द ही लोगों को सिडोनिया क्षेत्र में बेस के पास एक अजीब सफेद संरचना दिखाई देती है, जिस पर उन्हें संदेह है कि यह पानी की परत का बाहर निकलना है। वह भविष्य में मानव उपनिवेशीकरण के लिए उपयोगी होगा। खोज की खबर अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के कमांड सेंटर तक पहुंचाते हुए चालक दल के चार सदस्य आगे के शोध के लिए गठन के स्थान पर जाते हैं। साइट पर पहुंचने पर लोगों को एक ऊंचा पहाड़ दिखाई देता है, जिसे रडार धातु के रूप में पहचानता है। तब अंतरिक्ष यात्रियों को एक अजीब धीमी आवाज सुनाई देने लगती है, लेकिन उन्हें लगता है कि यह सिर्फ उनके मंगल रोवर का हस्तक्षेप है। और जब वे अपने उपकरण की शक्ति बढ़ाते हैं तो उनके पैरों के नीचे की रेत हिलने लगती है। सबसे पहले यह ज्यादा चिंता का कारण नहीं बनता है। अंतरिक्ष यात्री जगह जगह रुकते हैं और उस पहाड़ का निरीक्षण करते हैं जिसके ऊपर रेत का बवंडर बढ़ रहा है, लेकिन जल्द ही यह एक संवेदनशील प्राणी की तरह व्यवहार करना शुरू कर देता है, नवागंतुकों की जांच करता है और फिर उन पर हमला करता है। सेकंड के भीतर तीन अंतरिक्ष यात्रियों को मार डालता है और फिर एक शक्तिशाली विद्युत चुंबकीय नाड़ी उत्सर्जित करता है, जिससे जहाज पर काम कर रहे अधिकांश इलेक्ट्रॉनिक्स नष्ट हो जाते हैं। बवंडर थमने के बाद रेत की परत के नीचे से घने पदार्थ से बना एक विशाल मानव चेहरा दिखाई देता है। अंतरिक्ष स्टेशन को ल्यूक से एक अस्पष्ट संदेश मिलता है, लेकिन उन्हें समझ नहीं आता कि क्या हुआ और क्या ल्यूक जीवित है। नेतृत्व को एहसास है कि एक बचाव अभियान आयोजित करने की आवश्यकता है, लेकिन तकनीकी रूप से यह कैसे किया जा सकता है, यह स्पष्ट नहीं है। तब जिम ने समस्या का समाधान प्रस्तावित किया, क्योंकि उसने मंगल ग्रह से निकासी की योजना विकसित की थी। स्टेशन कमांडर इस पर विचार करने के लिए सहमत है, लेकिन अभियान में जिम की भागीदारी का विरोध करता है क्योंकि उस व्यक्ति ने परीक्षण कराने से इनकार कर दिया और परियोजना छोड़ दी। वुडी ब्लेक अपने दोस्त को चालक दल में शामिल करने पर जोर देते हैं, क्योंकि पहली उड़ान में जाने से उनका इनकार एक अच्छे कारण के लिए था। वह अपनी पत्नी को लेकर बहुत चिंतित था। इसके अलावा यह वह और उनकी पत्नी ही थे जिन्होंने मंगल ग्रह की उड़ान का अध्ययन और डिजाइन किया था। इसलिए जिम इस ग्रह के बारे में अन्य सभी की तुलना में अधिक जानता है जो निस्संदेह बचाव अभियान में मदद करेगा। उनके तर्क सुनकर कमांडर सहमत हो जाता है और बचाव जहाज चार लोगों की एक टीम के साथ मंगल ग्रह की ओर चला जाता है। वुडी और जिम के अलावा दल में विशेषज्ञ टेरी भी शामिल हैं, मछुआ, वुडी का पत्नी और फिल अलमायर। रास्ते में जिम वुडी और टेरी के बीच प्यार से ईर्ष्या करता है, यह देखकर कि वे एक दूसरे के साथ कितनी कोमलता से व्यवहार करते हैं। जल्द ही मंगल की सतह जहाज से दिखाई देने लगती है और लोग ध्यान देते हैं कि अभियान शिविर बरकरार है और यहाँ तक कि इमारत के बगल में तीन दफन टीले भी दिखाई देते हैं। यह स्पष्ट नहीं है कि ल्यूक के साथ क्या हुआ, शायद उसे दफनाने वाला कोई नहीं था। जल्द ही एक चुंबकीय तूफान ग्रह को ढक लेता है और अंतरिक्ष यात्री अब कुछ भी नहीं देख सकते हैं। आदेश उतरने की अनुमति देता है। वुडी जिम के साथ समाचार साझा करने जाता है और उसे एक पारिवारिक फिल्म देखते हुए पकड़ लेता है, जिससे यह स्पष्ट हो जाता है कि उसकी पत्नी भी एक अंतरिक्ष यात्री थी और अपने पति के साथ मिलकर उन्होंने मंगल ग्रह पर उड़ान भरने का सपना देखा था। जहाज लाल ग्रह की कक्षा में प्रवेश करने की तैयारी कर रहा है, लेकिन तभी उसके रास्ते में सूक्ष्म उल्कापिंडों का एक झुंड दिखाई देता है और उनमें से एक उल्कापिंड पतवार को छेद देता है, जिससे फिल की बाह घायल हो जाती है। स्टेशन की हवा खत्म होने लगती है और वुडी दरार को ढूंढने और उसे ठीक करने के लिए खुली जगह में चला जाता है। हालांकि उल्लंघन इतना छोटा है कि इसका प्रत्यक्ष रूप से पता नहीं लगाया जा सकता है। और फिर टेरी बाहर निकल जाता है, रस जो छेद में तैरता है और उसमें से रिसता है, जो उल्लंघन का संकेत देता है। हालांकि चालक दल को मुख्य इंजनों में से एक की ईंधन लाइन में एक और उल्लंघन नजर नहीं आया। जब इंजन जलता है तो अंतरिक्ष में विस्थापित ईंधन फट जाता है, जिससे जहाज नष्ट हो जाता है। पहले अभियान से कक्षा में छोड़े गए आपूर्ति मॉड्यूल में पैंतरेबाजी करने की उम्मीद में चालक दल के पास जल्दी से अपने अंतरिक्ष सूट पहनने और खुले स्थान में उद्यम करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। वे मॉड्यूल ढूंढते हैं, लेकिन यह उनकी तुलना में निचली कक्षा में और बहुत तेजी से घूम रहा है। वुडी मॉड्यूल तक पहुंचने के लिए अपने रॉकेट पैक में सभी ईंधन का उपयोग करता है और उसमें एक रस्सी बांधता है। हालांकि वह अपनी उड़ान को रोकने में विफल रहता है और मंगल की ओर गिरता रहता है। आस हुआ कि अगर वह उसे बचाने की कोशिश जारी रखती है तो उसे निश्चित मौत का सामना करना पड़ेगा। वह अपना हेलमेट हटा देता है और मर जाता है। रोते हुए टेरी अपने पति के शरीर को ग्रह पर गिरते हुए देखती है और फिर दूसरों के पास लौट आती है। तीनों अंतरिक्ष यात्री मॉड्यूल का उपयोग करके ग्रह पर उतरते हैं, हालांकि मॉड्यूल स्वयं दोबारा उड़ान भरने में सक्षम नहीं होगा। बचाव दल अपने साथ पहले अभियान जहाज के लिए नए मदरबोर्ड लेकर आए। दग्ध वाले पहले अभियान के आधार पर पहुंचने पर उन्होंने इसका पता लगाया, लेकिन कोई नहीं मिला। हालांकि रहने वाले क्वार्टर पूरी तरह से बरकरार हैं। जिम ग्रीन हाउस जाता है और आश्चर्यचकित होता है कि सभी पौधे अच्छा कर रहे हैं, सब कुछ काम कर रहा है और काम कर रहा है। अंतरिक्ष यात्री अपना हेलमेट उतारता है और पानी पर प्रतिबिंब में वह ल्यूक को कुल्हाड़ी से उस पर हमला करते हुए देखता है। विश्वास नहीं हो रहा कि यह कोई वास्तविक व्यक्ति है, कोई दर्शन नहीं।
आदमी को पकड़ लिया जाता है और तभी उसे विश्वास होने लगता है कि वे उसके लिए आए हैं। अंतरिक्ष यात्री समझते हैं कि ल्यूक मानसिक रूप से पूरी तरह से स्थिर नहीं है, क्योंकि उसने दुनिया से पूरी तरह अलग थलग होकर मंगल ग्रह पर एक साल से अधिक समय बिताया है। रेतीले तूफान के हमले से उबरने के बाद उन्होंने मृतक को दफनाया और अजीब संरचना का अध्ययन करना शुरू किया। वह बचाव दल को उस खोज की वीडियो रिकॉर्डिंग दिखाता है जिसमें उसके चालक दल के सदस्यों की जान चली गई और लोग आश्चर्यचकित रह जाते हैं, यह महसूस करते हुए कि वे किसी मानवाकार का चेहरा देख रहे हैं। फिर वह अपनी सबसे महत्वपूर्ण खोज को उस ध्वनि की रिकॉर्डिंग प्रदर्शित करता है जो उसने संरचना के पास सुनी थी। कई महीनों तक ध्वनि का विश्लेषण करने के बाद उन्हें समझ में आया कि यह अंतरिक्ष में एक आयताकार समन्वय प्रणाली पर मानव डीएनए के आरेख का प्रतिनिधित्व करता है। किसी ने इसे अपने हस्ताक्षर के रूप में यहाँ छोड़ दिया, लेकिन बाद में यह याद करते हुए कि फिल ने कैंडी से अपने आदर्श प्रेमी का डीएनए कैसे बनाया, जिम पता चलता है कि यह कोई हस्ताक्षर नहीं है। वास्तव में यह रचनाकारों द्वारा छोड़ी गई एक अनोखी परीक्षा है। कहीं प्रवेश द्वार पर ताला लगाने के बजाय यह पता चला कि पहला अभियान नष्ट हो गया क्योंकि उन्होंने गलत उत्तर दिया था। डीएनए को पूरक करने के बजाय यह साबित करने के लिए कि वे इंसान थे, अंतरिक्ष यात्रियों ने चेहरे पर रडार निर्देशित किया। चूंकि उत्तर गलत था, संरचना सुरक्षा प्रणाली रेतीले तूफान ने घुसपैठियों को नष्ट कर दिया। टीम स्फिंक्स की ओर जाती है, लेकिन सबसे पहले वे एक रोबोट भेजते हैं और पूरक डीएनए के साथ एक सिग्नल प्रसारित करते हैं। इसके माध्यम से एक चमकदार रोशनी एक प्रवेश द्वार से चमकती है जो चेहरे पर दिखाई देती है। फिल को छोड़कर हर कोई जो जहाज को ठीक करने के लिए पीछे रहता है, चेहरे पर जाता है। जिम फिल एक निश्चित समय पर उड़ान भरने का आदेश देता है, भले ही वे वापस न आएं। फिर लोग एक सफेद कमरे में प्रवेश करते हैं। दरवाजा बंद हो जाता है और अंतरिक्ष यात्रियों का जहाज से संपर्क टूट जाता है। जल्द ही कमरा पृथ्वी के वातावरण से भर जाता है और लोग तुरंत अपने हेलमेट हटा देते हैं। उनके पीछे एक और एयरलॉक खुलता है और उसमें से गुजरने पर अंतरिक्ष यात्री खुद को एक अंधेरे कमरे में पाते हैं, जहां उन्हें एक विशाल वस्तु दिखाई देती है, तीन आयामी सौरमंडल का प्रक्षेपण। फिर मंगल ग्रह के एक व्यक्ति का होलोग्राम प्रकट होता है जो चुपचाप लोगों को समझा रहा है कि सुदूर अतीत में एक विशाल क्षुद्रग्रह मंगल ग्रह से टकराया था, जिससे ग्रह का पारिस्थितिकी तंत्र नष्ट हो गया, जो दृढ़ता से पृथ्वी जैसा दिखता था। मंगल ग्रह के लोगों को अपनी जाति को अन्य तारा प्रणालियों में खाली करना पड़ा, लेकिन उन्होंने मंगल से पड़ोसी पृथ्वी पर एक जहाज भी भेजा जिसमें भविष्य के जीवन के बीज थे। सैकड़ों लाखों साल बाद ग्रह पर बहुकोशिकीय पौधे और जानवर दिखाई दिए और कोई भी यह नहीं बता सका कि यह कैसे हुआ। इस पैंसपर्मिया को हुए कई साल बीत चुके हैं। गंध डीएनए से निकले नए रूप विकसित हुए और इंसान बन गए। उन्हें एक दिन मंगल ग्रह पर अपने घर लौटना था ताकि स्फिंक्स उन्हें ग्रैंडियोस प्रयोग के वंशजों के रूप में पहचान सके। होलोग्राम पृथ्वीवासियों तक पहुंचता है और बताता है कि वे एक ही प्रजाति के हैं।
मार्टियन होलोग्राम गायब हो जाता है और उनके सामने एक अंतरिक्ष यान की हैच खुलती है, जिस पर उनमें से कोई मार्टियन के नए घर के लिए उड़ान भर सकता है। इस समय फिल अपने दोस्तों से संपर्क करने का असफल प्रयास करता है और टेक की तैयारी करता है। लोगों ने उसकी चेतावनी सुनी कि तूफान तेज हो रहा है और जल्द ही जहाज को अपनी चपेट में ले लेगा। उन्हें एहसास हुआ कि उन्हें जल्दी करने की जरूरत है, लेकिन जिम ने पृथ्वी पर लौटने से इनकार कर दिया। जब किसी अन्य आकाशगंगा में उड़ान भरने का अवसर आता है तो उसे यकीन होता है कि यह एक निमंत्रण है और उसका जन्म नई दुनिया में पहुंचने के लिए ही हुआ है। जिम अपने दोस्तों को अलविदा कहता है। टेरी उसे याद रखने के लिए एक छोटा रॉकेट पेंडेंट देता है जो कभी वुडी का था और अंतरिक्ष यात्री चले जाते हैं। इस बीच फिल कॉल दोहराता है, लेकिन कोई उत्तर नहीं मिलने पर वह लॉन्च बटन दबाने में झिझकता है और जिम एक हल्के लिफ्ट में प्रवेश करता है जो उसे मार्टियन जहाज पर ले जाता है। शेष दो अंतरिक्ष यात्री रेतीले तूफान के कारण मुश्किल से जहाज पर वापस आ पाते हैं और केवल इसलिए क्योंकि फिल आदेश के विपरीत टेक में देरी करता है। इस बीच जिम एक ऐसे घेरे पर कदम रखता है जो उसके सामने आता है और अचानक उसे एहसास होता है कि वह उस घेरे में नहीं जा सकता। उसके चारों ओर पानी बढ़ जाता है। आदमी डूबने के लिए खुद को तैयार करता है और अपनी सांसें रोक लेता है, लेकिन फिर वह सांस लेता है और पानी के अंदर सांस लेने लगता है। वह मुस्कुराता है, यह समझकर कि यह जीवन का एक नया रूप है। उसकी आंखों के सामने उसकी पिछली जिंदगी की तस्वीरें घूम जाती हैं और वह शख्स एक बार फिर सभी को अलविदा कहता नजर आता है। उसका दल उड़ान भरने के बाद पोर्टहोल के माध्यम से देखता है कि मार्टियन जहाज जिम पर सवार होकर दूर की आकाशगंगा की ओर तेज गति से उड़ रहा है और उसकी सुरक्षित यात्रा की कामना करता। इस तरह के और वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन चालू करें और चैनल की मदद के लिए एक लाइक छोड़ें। देखने के लिए धन्यवाद।